नमस्कार दोस्तों, jksuccesspoint के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो डियर फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम ncl भर्ती परीक्षा की तैयारी के लिए test paper लेकर आए हैं, जिसमें आप assistant foreman technician में जो भी category है, जैसे electrician, fitter, welder, turner, जून और जो junior chemist, overseer, एमिन, accountant, इन सभी भर्तियों की जो एग्जाम होने वाली है अभी हाल ही में, तो उनके लिए हम test paper लेकर आए हैं। ये test paper है, इसका जो पार्ट बी होता है, जनरल पार्ट होता है, उसमें थर्टी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उसी का हम आज का test paper लेकर आए हैं। बिल्कुल उसके एग्जाम पैटर्न के अन-, अनुरूप इन क्वेश्चंस को हमने प्रिपेयर किया है। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और जो वीडियो है इसको पूरा जरूर देखें, क्योंकि सभी क्वेश्चंस हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और एग्जाम में आने वाले क्वेश्चंस हैं। तो आप वीडियो में बने रहें और वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा इसमें पहला क्वेश्चन है, गांधीपीडिया को विकसित करने के लिए किस आईआईटी ने राष्ट्रीय विज्ञान संग्रहालय परिषद के साथ हाथ मिलाया है? तो गांधीपीडिया है, ये नया पोर्टल बनने जा रहा है, तो उसको विकसित करने के लिए जो राष्ट्रीय विज्ञान परिषद या विज्ञान संग्रहालय है उसने कौन सी आईआईटी के साथ मिलकर इसको बनाया है, ये हमें बताना है। तो ये बनाया है आईआईटी खड़गपुर के साथ मिलकर। क्या हो जाएगा, आईआईटी खड़गपुर और जो राष्ट्रीय विज्ञान संग्रहालय है उन दोनों ने मिलकर गांधीपीडिया है, एक पोर्टल है, इसको विकसित किया है। तो option number A IIT Kharagpur इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सूर्य किरण संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच आयोजित हुआ? जो सूर्य किरण संयुक्त सैन्य अभ्यास है, जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, ये भारत और किस देश के बीच में आयोजित हुआ, ये हमें बताना है। तो ये आयोजित हुआ है भारत और नेपाल की जो मिलिट्री सेनाएं हैं उनके साथ में हुआ है। भारत और नेपाल के सेनाओं के बीच में ये सूर्य किरण संयुक्त सैन्य अभ्यास है, ये आयोजित किया गया है, जिसका कौन सा संस्करण था, ये फोर्टीन्थवां संस्करण था। कौन सा, चौदहवां संस्करण था, और जो नेपाल में आयोजित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय किसान दिवस किस भारतीय प्रधानमंत्री के सम्मान में मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय किसान दिवस जो मनाया जाता है, नेशनल फार्मर्स डे है, वो प्रतिवर्ष बनाया जाता है। कब बनाया जाता है? वो बनाया जाता है प्रतिवर्ष तेईस दिसंबर को, ये आप याद रखेंगे। प्रतिवर्ष तेईस दिसंबर को राष्ट्रीय किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये कौन से भारतीय प्रधानमंत्री हैं उनके सम्मान में मनाया जाता है? तो ये भारत के पांचवें जो प्रधानमंत्री हुए थे चौधरी चरण सिंह, उनके सम्मान में उनके जन्म दिवस को राष्ट्रीय किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो option number D Chaudhary Charan Singh इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसमें, किस भारतीय जहाज निर्माता को भारतीय नौसेना को पनडुब्बी रोधी स्टील्थ युद्धपोत आईएनएस कवारती वितरित करना है? तो जो आईएनएस कवारती है ये कौन से जो भारतीय नौसेना में जो पनडुब्बी क्या है, ये पनडुब्बी रोधी युद्ध कार्वेट है, तो इसको किसने तैयार किया है, तो ये हमें बताना है। तो किसने तैयार किया, ये क्या है, Garden Reach Shipyards and Engineers, इस कंपनी ने इसको प्रिपेयर किया है। किसको किया है, आईएनएस कवारती को। किसने किया है, Garden Reach Ship Builders and Engineers. तो ऑप्शन नंबर डी ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवीनतम केंद्रीय बजट 2020-21 के अनुसार बैंक जमा के लिए अधिकतम बीमा क्या प्रदान किया गया है? तो नवीनतम जो केंद्रीय बजट आया था 2020-21 में, उसमें जो बैंक में जमा है उस पर अधिकतम बीमा है उसको बढ़ा दिया गया है। तो उसका बीमा है वो कितना बढ़ाया गया है, कितने रुपए किया गया है, वो किया गया है 5 लाख रुपए तक। पहले ये 1 लाख रुपए तक का बीमा दिया जाता था, अब 5 लाख रुपए तक इसकी राशि को बढ़ाया गया है। अधिकतम बीमा के कितनी राशि हो जाएगी इसमें, 5 लाख। तो ऑप्शन नंबर डी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रमोद अग्रवाल को हाल ही में किस सार्वजनिक उपक्रम के नए अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो प्रमोद अग्रवाल है, उनको कौन से सार्वजनिक उपक्रम का नया अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो कौन सी कंपनी का बनाया गया है, इन्हें बनाया गया है कोल इंडिया लिमिटेड का एमडी और जो प्रबंध निर्देशक है और अध्यक्ष है इन्हें नियुक्त किया गया है प्रमोद अग्रवाल को। तो प्रमोद अग्रवाल है वो कोल इंडिया के नए अध्यक्ष होंगे। और ये कहाँ से संबंधित हैं प्रमोद अग्रवाल? ये झारखंड से संबंधित हैं और जो कोल इंडिया है उसके 28वें चेयरमैन बनेंगे। कौन से बनेंगे? 28वें चेयरमैन बनेंगे। इनसे पहले कौन थे? वो थे ए के झा। कौन थे? ए के झा। इनसे पहले कोल इंडिया के जो अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले सेफ्टी किस प्रमुख तकनीकी कंपनी का इंटरनेट सुरक्षा अभियान है? तो पहले सेफ्टी ये कौन सी तकनीकी कंपनी का इंटरनेट सुरक्षा अभियान है? तो ये किसका हो जाएगा? तो ये हो जाएगा गूगल का। गूगल का एक तकनीकी इंटरनेट सुरक्षा अभियान है पहले सेफ्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उद्यमशीलता को बढ़ावा देने के लिए किस वित्तीय संस्थान ने स्वावलंबन एक्सप्रेस ट्रेन शुरू करने की तैयारी की है? तो कौन से जो उद्यमशीलता या उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए कौन सी वित्तीय संस्था है उसने स्वावलंबन एक्सप्रेस ट्रेन है उसकी शुरुआत की है? तो किसने की है? ये की है भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक ने। ये जो सिडबी बैंक है, कौन सा हो जाएगा? सिडबी बैंक है, S I D B I. ये जो सिडबी बैंक है, small industries development bank of India है, उन्होंने ये पहल की है स्वावलंबन एक्सप्रेस ट्रेन इन्होंने शुरुआत की है। और ये कब से शुरू की थी? 5 जून 2020 से इसको शुरू किया था। और सिडबी है, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय है वो लखनऊ में है। कहाँ पर है? लखनऊ उत्तर प्रदेश में इसका मुख्यालय है सिडबी का। और इसके जो अध्यक्ष है वो कौन है? वो है मोहम्मद मुस्तफ़ा, इसके सिडबी के अध्यक्ष हैं वर्तमान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना कवच के बाद सरकार ने कोरोना वायरस संक्रमित लोगों की लोकेशन ट्रैक करने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया? तो कोरोना कवच जो ऐप बनाया था उसके बाद सरकार ने कोरोना संक्रमित लोग हैं उनकी लोकेशन ट्रैक करने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया? तो वो किया है आरोग्य सेतु को। क्या हो जाएगा? आरोग्य सेतु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो वर्ल्ड हेल्थ डे है वो प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है प्रतिवर्ष 7 अप्रैल को। कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। और क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 7 अप्रैल 1948 को, कब? 7 अप्रैल 1948 को जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है डब्ल्यू एच ओ, उसकी स्थापना हुई थी। और जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है डब्ल्यू एच ओ, उसकी जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? इसका मुख्यालय है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। और इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं वो कौन है? वो है टेड्रोस अधानोम। और जो 2020 में जो बनाया गया था विश्व स्वास्थ्य दिवस, उसकी थीम क्या थी? वो थी सपोर्ट नर्सेज एंड मिडवाइफ्स, मतलब नर्सिंग कर्मी और जो मिडवाइफ्स कर्मी हैं उनको सशक्त करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्षा अनुसंधान पैराबैंगनी संवहनी ध्रुव, जिसे हाल ही में समाचार में देखा गया था, किस संगठन द्वारा विकसित किया गया है? तो ये ध्रुव है, ये एक क्या है, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को सैनिटाइज करने के लिए ये बनाया गया है। तो इसको जो किसने विकसित किया है, ये किसने बनाया है? तो ये बनाया है डीआरडीओ ने। किसने विकसित किया है? डीआरडीओ ने ध्रुव नामक एक मशीन या फिर बनाया है, जिसको, जिससे क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट होते हैं जैसे मोबाइल फ़ोन या फिर जो करेंसी नोट वगैरह होते हैं उनको सैनिटाइज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीरामल फाउंडेशन के सहयोग से किस संगठन या एजेंसी ने सुरक्षित दादा दादी और नाना नानी अभियान शुरू किया है? तो किसने पीरामल फाउंडेशन के साथ मिलकर ये अभियान चलाया है, दादा दादी और नाना नानी अभियान? तो ये बनाया है national institute for transforming India. NITI Aayog और पीरामल फाउंडेशन है उनने मिलकर ये अभियान शुरू किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विदेश से आए भारतीयों को नौकरी देने के लिए सरकार द्वारा शुरू की गई योजना का नाम बताइए। तो विदेश से जो भी भारतीय आए हैं, जो वंदे भारत मिशन के अंतर्गत जो विदेश से भारतीय आई हैं, उनको जो सरकार द्वारा नई नौकरी देने के लिए एक योजना बनाई गई है, तो उसका नाम क्या है? तो वो हो जाएगा स्वदेश योजना। क्या हो जाएगा? स्वदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैरसैंण को निम्नलिखित में से किस राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित किया गया है? ये जो गैरसैंण है इसको कौन से राज्य की ग्रीष्म ग्रीष्मकालीन समर कैपिटल है वो घोषित किया गया है? तो कौन से राज्य किया गया है? वो किया गया है उत्तराखंड राज्य की। तो ऑप्शन नंबर बी उत्तराखंड है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। और जो उत्तराखंड के जो सीएम है वो कौन है? तो वो हो जाएंगे त्रिवेंद्र सिंह रावत और वहाँ के गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन के लिए यात्रियों की स्क्रीनिंग के लिए मध्य रेलवे द्वारा लॉन्च किए गए रोबोट का नाम बताइए। दो जो कोविड नाइन्टीन है, कोविड नाइन्टीन के लिए जो यात्री लोग हैं उनकी स्क्रीनिंग के लिए जो मध्य रेलवे है उसने एक रोबोट लॉन्च किया है, तो उस रोबोट का नाम है वो क्या है? तो उस रोबोट का नाम हो जाएगा, वो हो जाएगा कैप्टन अर्जुन। क्या हो जाएगा? कैप्टन अर्जुन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वंदे उत्कल जननी को किस राज्य में राज्य गान का दर्जा मिला है? तो वंदे उत्कल जननी है उसको किस राज्य में राज्य गान का दर्जा मिला है, ये हमें बताना है। तो ये मिला है ओडिशा राज्य में। कहाँ पर मिला है? ओडिशा राज्य में वंदे उत्कल जननी है उसको राज्य गान का दर्जा मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पूर्व प्रधानमंत्री का नाम बताइए जिनके सम्मान में सौवीं जयंती बनाने वाला एक स्मारक डाक टिकट केंद्र द्वारा जारी किया गया और जिसे भारतीय आर्थिक सुधारों के पिता के रूप में भी जाना जाता है। तो भारत के कौन से प्रधानमंत्री को भारतीय आर्थिक सुधारों के पिता के रूप में जाना जाता है और जिनके सम्मान में उनकी सौवीं जयंती पर एक स्मारक डाक टिकट है वो केंद्र सरकार द्वारा जारी किया गया है, तो कौन से हो जाएंगे? वो हो जाएंगे पीवी नरसिम्हा राव। क्या हो जाएगा? पीवी नरसिम्हा राव। ये थे, ये भारत के नौवें प्रधानमंत्री थे। कौन से थे? भारत के नौवें प्रधानमंत्री थे। कब से लेकर थे? उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर उन्नीस सौ छियानवे तक ये भारत के प्रधानमंत्री रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने एलिमेंट्स नामक पहला भारतीय social media super app launch किया? तो किसने ये एलिमेंट्स नामक भारत का पहला सोशल मीडिया सुपर ऐप है ये लॉन्च किया? तो ये किसने किया था? ये किया था एम वेंकैया नायडू ने। किसने किया था? एम वेंकैया नायडू भारत के उपराष्ट्रपति ने ये एलिमेंट्स नामक जो भारत का पहला सोशल मीडिया सुपर ऐप है उसको लॉन्च किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित विकल्पों में से उत्तेजना का सही विलोम शब्द क्या होगा? तो ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें ये बताना है जो उत्तेजना शब्द है उसका विलोम शब्द है वो क्या होगा। तो उत्तेजना का जो विलोम शब्द है वो होगा शांति। क्या हो जाएगा? शांति। ऑप्शन नंबर ए है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक पिता की आयु उसके पुत्र की वर्तमान आयु से दोगुनी है, यदि पुत्र की वर्तमान आयु 20 वर्ष हो तो कितने वर्ष पहले पिता की आयु पुत्र की आयु से तीन गुना थी? ये एज से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो इसको किस प्रकार से करते हैं? तो इसमें क्या बताया गया है कि जो पुत्र है उसकी वर्तमान आयु कितनी दी गई है, वो दी गई है 20 वर्ष। और जो शुरुआत में क्या कहा गया है कि पिता की आयु उसके पुत्र की वर्तमान आयु से क्या है, दुगुनी है। तो पिता की आयु क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी 40 वर्ष। तो 20 पुत्र की है और 40 पिता की आयु है। और क्या पूछा है कि कितने वर्ष पहले पिता की आयु पुत्र की आयु से तीन गुना थी, तो ये हमें बताना है। तो इसको हम ऑप्शन के हिसाब से करते हैं। तो मान लें हम फर्स्ट ऑप्शन लेते हैं कि आठ वर्ष पहले पिता की आयु पुत्र की आयु से तीन गुना थी, तो आठ वर्ष पहले पुत्र की आयु क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी बारह वर्ष। तो हिसाब से तो इसकी उम्र है वो कितनी होनी चाहिए, वो छत्तीस वर्ष होनी चाहिए। तो आठ इसमें से हम जब घटाते हैं तो बत्तीस बचता है, जो कि इसका करेक्ट आंसर नहीं होगा। अब हम दूसरे ऑप्शन को देखते हैं। दूसरा ऑप्शन क्या बताएगा इसमें, सेकंड ऑप्शन इसमें है दस वर्ष। तो दस वर्ष मानते हैं, दस वर्ष पहले पुत्र की आयु क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी दस वर्ष। बीस में से दस घटाते हैं तो कितनी बचती है, दस वर्ष ही बचती है। और चालीस में से दस घटाते हैं तो वो कितनी बच जाएगी, तीस वर्ष, जो कि इसका क्या है, तीन गुना हो जाएगा, है या नहीं, वो तीन गुना है। पुत्र की आयु दस वर्ष है तो पिता की क्या हो जाएगी, तीस वर्ष हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर बी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि छह समान मशीनें एक निश्चित चाल से एक 270 बोतलें बनाती हों तो इसी चाल से ऐसी ही 10 मशीनें चार मिनट में कितनी बोतलें बनाएंगी? तो इस क्वेश्चन को हम किस प्रकार से हल करें, ये मिश्र समानुपात का क्वेश्चन है, तो इसको किस प्रकार से हल करेंगे, तो इसको जो एमडीएच सूत्र होता है, एमडीएच सूत्र होता है उसी के आधार पर हम इसको सोल्व करने वाले हैं। तो इसमें क्या बताया गया कि छह मशीनें हैं, छह समान मशीनें हैं जो एक निश्चित चाल से एक मिनट में, टाइम कितना दिया गया है, एक मिनट, और कितनी बोतल बनाती हैं, 270 बोतलें बनाती हैं। तो 270 क्या हो जाएगा, वर्क हो जाएगा। इसके बराबर क्या पूछा हमसे कि 10 मशीनें हैं वो चार मिनट में कितनी बोतलें बनाएंगे। बोतलें हमें दी नहीं गई हैं तो हम इसकी जगह एक्स मान लेते हैं। इसको हम सोल्व करते हैं, तो सोल्व किस प्रकार से करेंगे, थ्री से इसको काटते हैं, तीन दूनी छः और तीन नौ में सत्ताईस, तो ये नब्बे हो जाएगा। जब इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा, दस को गुना चार से करते हैं तो चालीस, नौ चौक छत्तीस, क्या हो जाएगा छत्तीस सौ। और एक्स का मान क्या हो जाएगा, एक्स का मान आ जाएगा अठारह सौ, क्या हो जाएगा अठारह सौ। तो कितनी बोतलें बनाएगा, दस मशीनें हैं वो चार मिनट में कितनी बोतलें बनाएंगी? वो अठारह सौ बोतलें बनाएंगी। तो ऑप्शन नंबर ए है अठारह सौ, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक व्यक्ति इकसठ किलोमीटर की दूरी नौ घंटे में तय करता है। वह आंशिक रूप से चार किलोमीटर प्रति घंटा की दर से पैदल तथा नौ किलोमीटर प्रति घंटे की दर से साइकिल द्वारा तय करता है, तो उसके द्वारा पैदल तय की गई दूरी कितनी है? तो कोई व्यक्ति है वो इकसठ किलोमीटर की दूरी है वो नौ घंटे में तय करता है। वो कुछ दूरी तो पैदल तय करता है जिसमें चार किलोमीटर प्रति घंटे की दर से पैदल चलता है और नौ किलोमीटर प्रति घंटे की दर से वो साइकिल द्वारा दूरी तय करता है। तो उसके द्वारा जो पैदल दूरी तय की जाती है उसका हमें पूछा गया है कि कुल कितनी दूरी तय की है। तो इसको हम हम डायरेक्ट उससे ऑप्शन से भी कर सकते हैं और बिल्कुल जो सिंपल मेथड होता है उससे भी कर सकते हैं। तो हम इसको सिंपल मेथड से करते हैं कि इकसठ किलोमीटर की दूरी है, कितनी है? इकसठ किलोमीटर की दूरी है जिसको नौ घंटे में वो व्यक्ति पार करता है। तो इसमें हम मान लेते हैं वो जो व्यक्ति है वो पैदल है, उसने एक्स किलोमीटर की दूरी तय की और साइकिल द्वारा उसने दूरी कितनी तय की थी? वो की थी इकसठ माइनस एक्स। इकसठ में से एक्स घटाएंगे तो यही तो आएगा, वो साइकिल से दूरी तय करता है। तो जो साइकिल से पैदल दूरी है वो उसने कितने की स्पीड से तय की? चार किलोमीटर प्रति घंटे की से। और जो साइकिल से दूरी तय की है वो उसने की है नौ किलोमीटर प्रति घंटा की ही दर से। तो इन दोनों को जोड़ते हैं वो टोटल कितने घंटे में तय करता है? वो नौ घंटे में ये दूरी तय करता है। इसको हम जब सोल्व करते हैं तो इसका मान क्या हो जाएगा? तो इसका मान आ जाएगा, वो आ जाएगा फाइव एक्स प्लस दो सौ चौवालीस इजकल टू क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा छत्तीस उनावे नौ माइनस दो सौ चौवालीस और बटे क्या आ जाएगा? फाइव। जब इसको हम पूर्णतः सोल्व करते हैं तो इसका मान क्या आ जाएगा? इसका मान आ जाएगा अस्सी बटे पाँच बराबर हो जाएगा सोलह। तो सोलह है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। हम उसको सोलह को इस प्रकार से भी कर सकते हैं कि सोलह है, मान लो पैदल चलता है तो सोलह ही एक ऐसी संख्या है जिसमें जो चार से डिवाइड हो रही है, चार किलोमीटर प्रति घंटा से पैदल चलने वाली दूरी से। तो हम इसी को मान लेते हैं तो सोलह किलोमीटर की दूरी है वो चार किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तय करता है। तो चार चौक सोलह, कितने घंटे में तय की उसने? चार घंटे में ये दूरी तय कर दी। बाकी घंटे कितने बच गए? पाँच घंटे बच गए। पाँच घंटे वह नौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दूरी तय करता है। नौ पंजी पैंतालीस, तो पैंतालीस किलोमीटर वह साइकिल द्वारा तय करता है और सोलह किलोमीटर वह पैदल तय करता है। तो टोटल कितनी हो जाएगी? इकसठ किलोमीटर की दूरी हो जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित श्रेणी में गलत अंक की पहचान करें। ये श्रेणी दी गई है, उसमें हमें एक गलत अंक दिया गया है उसमें, तो उस गलत अंक की पहचान करनी है कि कौन सा अंक है वो गलत दिया गया। तो सबसे पहले हम ये श्रेणी देखते हैं। तो सबसे पहले इसमें छः लिखा गया है, तो छः को हम किस प्रकार से लिखेंगे, वो लिखेंगे दो गुणा तीन, क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा छः हो जाएगा। आगे इसमें बारह दिया गया है, तो बारह को किस प्रकार से लिखेंगे, दो गुणा छः बराबर क्या हो जाएगा, ये बारह हो जाएगा। आगे इसमें बीस दिया गया है, तो बीस को इस प्रकार से लिखेंगे दो गुणा दस, इस प्रकार से हम इसको बीस को लिखेंगे। तो इसमें आप देख सकते हैं एक तरफ तो दो से गुणा हो रहा है और दूसरी तरफ क्या हो जाए, पहले तीन, फिर तीन में तीन ऐड किए छः, छः में फिर चार ऐड किए दस, इस प्रकार से हम तीन चार आगे हम पाँच ऐड करेंगे। तो दो गुणा दस में जब हम पाँच ऐड करते हैं तो क्या हो जाएगा पंद्रह, तो पंद्रह दूनी तीस आ जाएगा। और इसके बाद में क्या हो जाएगा, छः ऐड करते हैं तो पंद्रह में छः ऐड करते हैं तो क्या हो जाएगा, इक्कीस गुणा दो बराबर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा बयालीस। तो इस प्रकार से हमें ये जो बत्तीस है इसकी जगह पर क्या होना चाहिए, वो तीस होना चाहिए था। और उसके बाद में बयालीस आता है। इसी प्रकार बयालीस में जब हम सात ऐड करते हैं तो क्या हो जाएगा, अट्ठाईस, अट्ठाईस दूने छप्पन। तो इस प्रकार से ये सीरीज बनती जा रही है। तो इसका जो गलत सही आंसर क्या हो जाएगा, वो बत्तीस हो जाएगा। बत्तीस की जगह है वो तीस आना चाहिए, तो बत्तीस है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स गाड़ी चलाकर दक्षिण की ओर तीस किलोमीटर जाता है और दाहिने मुड़कर तीस किलोमीटर सीधे जाने के बाद बाईं ओर मुड़कर सीधे बीस किलोमीटर जाता है और पुनः बाएं मुड़कर तीस किलोमीटर जाता है। एक्स अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है? तो ये दिशा से संबंधित क्वेश्चन है, इसको किस प्रकार से हल करें। सबसे पहले हम ये बना लेते हैं मैप की तरह। तो इसमें इस तरफ क्या होता है, वो होता है पूर्व, इस तरफ पश्चिम, ऊपर क्या होता है उत्तर, और नीचे क्या होता है, नीचे होता है हमारा दक्षिण होता है। तो इसमें क्या होता है, एक्स गाड़ी चलाकर दक्षिण की ओर तीस किलोमीटर जाता है, तो ये नीचे दक्षिण होता है, दक्षिण की तरफ वो जाएगा, कितना जाता है, तीस किलोमीटर जाता है। मान लो इस बिंदु पर वो आ गया। आगे क्या कहा गया है कि वह दाहिने मुड़कर तीस किलोमीटर सीधे जाने के बाद, पहले वो तीस किलोमीटर जाता है, उसके बाद क्या हो जाता है, वो दाहिने मुड़ जाता है। तो दाहिने इस तरफ मुड़ेगा, अपने दाहिने मुड़ेगा और वो तीस किलोमीटर जाता है। ये तीस किलोमीटर हमने इसको भेज दिया। जाने के बाद वह है बाईं ओर मुड़कर सीधे बीस किलोमीटर जाता है। तो उसके बाद वो बाईं मुड़ता है, तो बाईं इस तरफ हो जाएगा उसका, और बाईं वो बीस किलोमीटर जाता है। बीस किलोमीटर जाता है और पुनः बाएं मुड़कर तीस किलोमीटर जाता है, और फिर से वो बाएं मुड़ता है तो वो इस तरफ आ जाएगा और तीस किलोमीटर जाता है। तो इस इधर तीस किलोमीटर चला गया। तो हमें तो ये दूरी ज्ञात करनी है, यहाँ से लेकर यहाँ तक की टोटल ये दूरी हमें ज्ञात करनी है। तो वो यहाँ पर है, पहले वो इतना था, इतना कितनी दूर थी तीस किलोमीटर, और साथ में वो बीस किलोमीटर और ऐड कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, तीस प्लस बीस क्या हो जाएगा, पचास किलोमीटर। क्या हो जाएगा, पचास किलोमीटर। तो ऑप्शन नंबर सी पचास किलोमीटर है वो प्रारंभिक बिंदु से उसकी दूरी हो जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तीन जनवरी 2018 को बुधवार था, तो निम्नलिखित में से कौन से वर्ष में फिर तीन जनवरी को बुधवार होगा? तो तीन जनवरी 2018 को क्या था? बुधवार था। तो हमें ये बताना है कि आगे तीन जनवरी को बुधवार है वो कौन से साल में आएगा। तो सबसे पहले हम दिनों की संख्या गिनते हैं, क्योंकि हर सात दिन के बाद या आठवें दिन दिन है वो रिपीट होता है। मान लो आज सोमवार है तो बिल्कुल आठवें दिन वापस से क्या होगा? सोमवार होगा। तो हमें इसी में दिनों की संख्या गिननी है। तो सबसे पहले हम 2018 लिख लेते हैं। क्या लिख लेते हैं? 2018। फिर लिख लेते हैं 2019, 2020, 2021, 2022 और 2023 और 2024। इस हिसाब से हम इसमें लिख लेते हैं। अब हम दिन काउंट करते हैं। 2018 से 2019 तक कितने दिन बढ़ेंगे? एक दिन बढ़ जाता है। आगे हम उन्नीस से बीस में जाएंगे तो भी एक दिन बढ़ेगा। वहीं अगर हम बीस से इक्कीस में आएंगे, क्या आएंगे? बीस से इक्कीस में आएंगे 2021 में, तो दो दिन बढ़ जाएंगे, क्योंकि एक है 2020 है वो लीप वर्ष आ जाएगा। इसी प्रकार हम इक्कीस से बाईस में आएंगे तो एक दिन बढ़ जाएगा, और बाईस से तेईस में आएंगे तो भी एक दिन बढ़ जाएगा, और इसी प्रकार तेईस से चौबीस में आएंगे तो एक दिन बढ़ जाएगा। तो इसमें टोटल दिन काउंट करते हैं, एक दो चार पाँच छः सात, तो इसमें सात दिन हो जाएंगे। तो 2024 में जो है बिल्कुल वही सेम डे होगा, तो 2024 है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कोड में यदि ग्रीन को I T G G P लिखा जाता हो तो उसी कोड में पिंक को कैसे लिखा जाएगा? तो इसमें कोई कोड वर्ड है जिसमें ग्रीन है, क्या है बताया गया है? जी आर डब्ल्यू एन, ये है ग्रीन शब्द है। तो इसको क्या लिखा गया है? वो लिखा गया है I T G G P, ये लिखा गया है ग्रीन शब्द को। तो ये किस प्रकार से लिखा गया है हमें पता करना है। तो जी को क्या लिखा गया है? आई। तो जी के बाद में जी क्या कितने नंबर पे आता है? सेवन नंबर पे, तो आई नाइन नंबर पे आता है। तो इसमें कितने ऐड हुए हैं? टू ऐड हुए हैं। इसी प्रकार हम आर में देखते हैं, आर के बाद में क्या आता है? एस, फिर टी, तो इसमें भी दो ऐड हुए हैं। इसी प्रकार ई के बाद में भी ई पाँच नंबर पे आता है और जी सात नंबर पे, टू ऐड हो रहे हैं। तो इसमें जो सीरीज दी गई है, इसमें जो वर्ड दिया गया है पहला ग्रीन, उसमें प्रत्येक शब्द के जो वर्णमाला है उसमें दो अंकों की बढ़ोतरी की गई है। तो इसी प्रकार से हम पिंक है उसमें भी दो बढ़ाते हैं, तो पी के बाद में क्या आता है? क्यू आता है, उसके बाद क्या आ जाएगा? आर आएगा। क्या आ जाएगा? आर. आई के बाद क्या आता है? जे, और फिर क्या आ जाएगा? के, और एन के बाद में ओ और फिर पी। इसी प्रकार से हम के में देखते हैं तो के के बाद में क्या आ जाएगा? दो ऐड करेंगे तो एम आ जाएगा। तो आर के पी एम है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक तस्वीर की ओर इशारा कर एक औरत कहती है वह मेरे ससुर की इकलौती पोती है। चित्र की लड़की उस औरत से कैसे संबंधित है? कोई औरत है, वो एक चित्र टंगा हुआ है और मान लो यहाँ पर कोई औरत है, तो वो इस चित्र को देखकर कहती है कि वह मेरे ससुर, तो इस औरत का जो ससुर है वो क्या हो जाएगा? औरत का ससुर वह मेरे ससुर की इकलौती पोती है। इसका जो ससुर है उसकी इकलौती पोती, मतलब इसका जो इकलौता बेटा होगा उसी की बेटी होगी, और इकलौता बेटा की बेटी इस औरत की क्या होगी? इसकी बेटी तो होगी, क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर सी बेटी है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी एक नोबेल गैस नहीं है? तो ये चार ऑप्शन देखिए, उनमें बताना है कि नोबेल गैस है वो इन चारों में से कौन सी नहीं है। तो हाइड्रोजन है ये नोबेल गैस नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन परत के क्षरण में क्लोरोफ्लोरोकार्बन का मुख्य स्रोत क्या है? जो ओजोन परत होती है उसके क्षरण में ये जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है, या फिर उसका ओजोन परत के क्षरण में बहुत ज़्यादा इसी का योगदान होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन का। तो ये किससे उत्पन्न होती है, इसका मुख्य स्रोत क्या है? तो इसका मुख्य स्रोत है वो है रेफ्रिजरेटर। क्या हो जाएगा? रेफ्रिजरेटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है एनजीटी, इसका मुख्यालय है वो कहाँ पर स्थित है ये हमें बताना है। तो इसका मुख्यालय है वो नई दिल्ली में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में इसका मुख्यालय स्थित है। और इसकी स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? वो हुई थी 18 अक्टूबर 2010 को। 18 अक्टूबर 2010 को एनजीटी की स्थापना की गई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? वो नई दिल्ली में स्थित है। तो डियर फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के टेस्ट पेपर के 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर जरूर करें। अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ में हमारा जो telegram Channel है उसको भी ज्वाइन करें, क्योंकि सभी Pdf है वो आपको वहीं पर प्राप्त होने वाली हैं। धन्यवाद।